स्वागत है आप सभी का Omega Study चैनल पर। और यहाँ पर हम लोग कर रहे हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति 2020, जो कि 17 फरवरी से एग्जाम लेने वाली है, उसके बारे में तैयारी। लेटेस्ट पैटर्न 2020 पर 60% objective वहाँ पर आएंगे, जिसमें आप लोग को वहाँ पर 50 प्रश्न के जवाब देने हैं। ये संस्कृत का वीडियो है जिसमें आप लोगों को यहाँ पर 60 प्रश्न करवाए गए हैं और लास्ट में जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एक प्रश्न दिया जाता है जिसका जवाब आप लोगों को देना होता है। तो यह है Super 30 कैप्सूल कोर्स, जिसके तहत हम लोग कर रहे हैं आज 19वां दिन, और इससे पहले भी 18 दिन का वीडियो चैनल पे डला हुआ है, तो जिन्होंने भी नहीं देखा है प्लीज़ अपनी तैयारी को अच्छे बनाने के लिए चैनल पे जाएं और प्लेलिस्ट को चेक करें और वहां पर से अपनी तैयारी को एक नए स्तर पर ले जाएं। तो स्टार्ट करेंगे हम लोग यहाँ पर वीडियो। उससे पहले हम बता दें कि इसमें पूरे पूरे 60 प्रश्न हैं, सभी के सभी objective हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। ये रहा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, पूछा है मंगलम पाठ में कितने मंत्र हैं? ऑप्शन ए चत्वारः चार, बी पंच पाँच, सी सप्त सात या फिर डी अष्ट आठ। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का आ रहा है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर बी होगा यहाँ पे पंच, ठीक है, पांच पर पांच मंत्र थे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है क्वेश्चन नंबर सेकंड, पूछा गया आपसे सत्य का मुंह किस पात्र से ढका हुआ है? ऑप्शन ए हिरणमय पात्र से, बी मृण्मय पात्र से, सी रजतमय पात्र से या फिर डी ताम्रमय पात्र से। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए होगा हिरणमय पात्र से, सोने के पात्र से उसका मुख जो है ढका हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। उससे पहले हम बता दें कि जिन्होंने भी वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करें, शेयर कर दें और subscribe जरूर करें। तो क्वेश्चन नंबर ये है second number, third number, question number third है यहाँ पर वेदाहमिंतम पुरुषम महांतम डैश विद्ययानम मंत्र किस उपनिषद से लिया गया है? ऑप्शन ए कठोपनिषद, बी श्वेता श्वेतोपनिषद, सी मुंडकोपनिषद या फिर डी ईशावास्योपनिषद। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर फोर, पूछा है मेगास्थनीज पटना किसके समय आया था? ऑप्शन ए अशोक के समय में, बी मुगल वंश के काल में, सी चंद्रगुप्त मौर्य के समय में या फिर डी अंग्रेजों के समय में। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी आप लोगों का चंद्रगुप्त मौर्य के समय में। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है यहाँ पर पूछा है पाटलिपुत्रों की पुतिल पुतलिका रचना के आधार पर पटना का कौन सा नाम है? Option A Purushapura, B Kusumpur, C Pataliputra या फिर डी पटना। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का option number C Pataliputra. Next question आपके सामने ये रहा क्वेश्चन नंबर सिक्स, पूछा है पटना में कौमुदी महोत्सव कब मनाया जाता था? ऑप्शन ए गुप्त काल, गुप्त वंश काल से, बी मुगल वंश काल से, सी अशोक के समय से या फिर डी अंग्रेजों के समय में। बिल्कुल सही आंसर करना है, ऑप्शन ए हो जाएगा आप लोगों का गुप्त वंश काल से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर सेवन, पूछा है पाटलिपुत्र पटना के नाम से कब से प्रसिद्ध हुआ है? कम नहीं होगा यहाँ पे, कब होगा, ठीक है, कब से प्रसिद्ध हुआ है? बिल्कुल सही आंसर कीजिए। ऑप्शन ए मुगल वंश काल में, बी गुप्त वंश काल में, सी मध्यकाल में या फिर डी अंग्रेजों के शासनकाल में। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा आप लोगों का, मध्यकाल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पूछा है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आप लोगों को। वीरेश्वर कौन था? ऑप्शन ए मिथिला के राजा, बी मिथिला के मंत्री, सी मिथिला के राजकुमार या फिर डी मिथिला के संतरी। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर बी होगा, मिथिला के मंत्री, संतरी नहीं थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ पूछा है आलसशाला में आग क्यों लगाई गई? ऑप्शन ए आलसियों को भागने के लिए, बी आलसियों की परीक्षा के लिए, सी आलसशाला की संपत्ति को हड़पने के लिए या फिर डी इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा आप लोग का, आलसियों की परीक्षा के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दस है यहाँ पर पूछा गया याज्ञवल्क्य ने आत्मतत्व की शिक्षा किसको दी थी? ऑप्शन ए मैत्रेयी को, बी गार्गी को, सी सुलभा को या फिर डी रामभद्रम्बा को। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन ए हो जाएगा, मैत्रेयी को। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है यहाँ पर पूछा है आंग्ल शासन काले च पाटलिपुत्रस्य डैश विकासो जाता, रिक्त स्थान को पूरा करना है। ऑप्शन ए सुतराम, बी उतराम, सी शोभना या फिर डी किंचित। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए होगा आप लोगों का यहाँ पर सुतराम। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है बारह पूछा है कारुणिकम बिना केसाम गति अस्ति, करुणा के बिना किसकी गति नहीं है, या करुणा की, सही है, करुणा के बिना किसकी गति नहीं है। ऑप्शन ए परोपकारी नाम, बी धूर्ता नाम, सी अलसा नाम या फिर डी विदुषा नाम। आप लोग जानते हैं इसका आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही आंसर आ रहा है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर अलसा नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह है पूछा विद्यापति लोकप्रिय डैश आसीत, रिक्त स्थान को भरना है। विद्यापति लोकप्रिय कवि कहाँ के थे? ऑप्शन ए भोजपुरी कवि थे, बी मैथिली कवि, सी अवधी कवि या फिर डी हिंदी कवि। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी है यहाँ पर, मैथिली कवि। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है चौदह पूछा है गंगा देवी किम महाकाव्यम अरचयत? Option A Madhura Vijayam, B Shankar Charitam, C Vijayankyam या फिर डी ललितादित्यम। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पे मधुरा विजयम। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह याज्ञवल्क्य पत्नी का आसीत? Option A Dhritimati, B Darshini करुचित में चिमती, सी शिक्षिका या फिर डी कवित्री। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है सोलह। यहाँ पर पूछा है राम प्रवेशस्य नाम किम अस्ति? Option A Mangal Tola, B Dharm Tola, C Bhikhan Tola या फिर डी महानर टोला। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर भिखन टोला। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है सत्रह। पूछा गया आपसे लक्ष्मी की दिशम जन, जन्म उपैति? ऑप्शन ए कारुपुरुषम, बी कुत्सित पुरुषम, सी औद्योगिक नम पुरुषसिंहम या फिर डी विद्वासम। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर उद्योगिनम पुरुषसिंहम। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं अठारह नंबर यहाँ पर असहिष्णुताम कह जनयति? ऑप्शन ए आवेश, बी भाववेश, सी द्वेष या फिर डी मैत्री। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर द्वेष। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस नंबर यहाँ पर कह बलपूर्वकम निवारणीयम? ऑप्शन ए उपदेश, बी हितोपदेश, सी स्वार्थोपदेश या फिर डी अनुदेश। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी स्वार्थोपदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस यहाँ पर पूछा है किम जयम प्राप्नोति? ऑप्शन ए सत्यम, बी असत्यम, सी क्रोधम या फिर डी मोहम। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए सत्यम। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, पूछा है कुत्र तब कंगनम इति कः अभवत्? ए व्याघ्र, बी मृग, सी पांथा या फिर डी नर। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी पांथा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस है यहाँ पर सर्व किम त्यज्यतु त्यज्ययु? ऑप्शन ए सर्वथम, बी परमार्थम, सी परोपकारम या फिर डी असहिष्णुताम। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए स्वार्थम। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, तेईस नंबर है मंगलम पाठे कति मंत्रा संकलिता सन्ति? ऑप्शन ए दस, बी अष्ट, सी पंच या फिर डी त्रयोदश। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी पंच। पहला क्वेश्चन यही था। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर चौबीस, भारत महिमा आधुनिक गीतस्य रचना का? Option A doctor Umashankar Sharma, B doctor Ramvilas Chaudhary, B doctor Mithilesh Mishra या फिर डी डॉक्टर गिरजानंद मिश्र। बिल्कुल सही answer option A doctor Umashankar Sharma. Next question चलते हैं पच्चीस नंबर, पूछा है रूपम केन रक्षते? ऑप्शन ए सत्येन, बी धर्मेन, सी मिर्जया या फिर डी योगेन। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी मिर्जया।
क्वेश्चन नंबर 26 है यहाँ पर, धृतराष्ट्रस्य प्रश्नस्य उत्तरम कह ददाति? धृतराष्ट्र के प्रश्न के उत्तर कौन देते हैं? Option A Vidura, B Manu, C Bhartrihari या फिर डी युधिष्ठिरा। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए होगा यहाँ पर विदुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 27। पूछा है कर्ण कम कवचम कुंडलम कुंडले च ददाति। कर्ण जो है अपना कवच कुंडल, कवच और कुंडल किसको देते हैं? Option A Indram, B Bhishma, C Krishna, D Yudhishthir. बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन ए, ये गए थे, इंद्र गए थे इनके यहाँ, इसलिए कवच और कुंडल इंद्र को दिए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 28। पूछा यहाँ पर शास्त्रकारा पाठे का शैली आसादीता वर्तते? ऑप्शन ए प्रश्न शैली, बी उत्तर शैली, सी प्रश्नोत्तर शैली या फिर डी वार्तालाप शैली। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर, प्रश्नोत्तर शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 29। पूछा है जानकी नायिका का अस्ति, जानकी के नायक कौन है? बिल्कुल सही आंसर करना है यहाँ पर। Option A Ramchandra, B Dhanurdhara, C शिक्षिका या फिर डी महेंद्र। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए होगा यहाँ पर रामचंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, 30 नंबर यहाँ पर पूछा गया है पितुः जोड़ना से कौन सा शब्द बनेगा? ऑप्शन ए पितुनु, बी पितुना, सी पिंतुना या फिर डी पिरतुन। बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन डी नंबर आपका पिरतुन। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, 31 नंबर यहाँ पर अव्ययीभाव समास का उदाहरण कौन सा है? ऑप्शन ए खेलंतरम, बी महापुरुष, सी उपगंगम या फिर डी त्रिलोचना। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी होगा उपगंगनम। नेक्स्ट चलते हैं 32 नंबर यहाँ पर पूछा है नीलोत्पलम में कौन सा समास है? ऑप्शन ए अव्ययीभाव, बी बहुव्रीहि, सी द्वंद्व या फिर डी कर्मधारय। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर कर्मधारय। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 33। पूछा है यहाँ पर इत्यम भूत लक्षणे सूत्र का उदाहरण है। ऑप्शन ए परिश्रमेन धनम भवति, बी अयम जटाभि तापसः जायते, सी गोपालः पादने खंजः अस्ति या फिर डी रामः बाणेन रावणः हतवान। परिश्रम से धन होता है या फिर जटा से तपस्वी मालूम पड़ते हैं या फिर गोपाल पैर से लंगड़ा मालूम पड़ता है या फिर डी राम जो है बाण से रावण को मारते हैं, हत्या करते हैं। बताइए बिल्कुल सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। ठीक है, जटा भी तापसः गायते, वो जो है जटा से तपस्वी मालूम पड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा आप लोग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है 34 नंबर, मंदम मंदम नुति बना वाक्य के मंदम मंदम पद में द्वितीय विभक्ति किस सूत्र से है? ऑप्शन ए क्रिया विशेषणे द्वितीय, बी कर्मणि द्वितीय, सी कालाध्वनो कालाध्वनोत्तरम धनोत्यंत संयोगे द्वितीय या फिर डी कथिचंत। बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए क्रिया विशेषणे द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, यहाँ पर पैंतीस नंबर है। डैश पिता आपनम गता वाक्य के रिक्त स्थान में कौन सा पद होगा? ऑप्शन ए रुदंतम बालकम, बी रुदन बालः, सी रुदतति बालके या फिर डी रुदतते बालाय। बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन सी यहाँ पर रुदंती बालके। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस पूछा है दान के अर्थ में कौन सी विभक्ति होती है? ऑप्शन ए द्वितीया, बी तृतीया, सी चतुर्थी या फिर डी पंचमी। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन सी यहाँ पर चतुर्थी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं सैंतीस नंबर, किस शब्द में परा उपसर्ग है? ऑप्शन ए पराकाष्ठा, बी परिणाम, सी प्रारूपम या फिर डी प्रभाव। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा प्रकाष्ठा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं अड़तीस नंबर यहाँ पर पूछा है निवेदनम शब्द में कौन उपसर्ग है? ऑप्शन ए निः, बी निर, सी निस या फिर डी नी। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी नी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं उनचालीस नंबर है, पूछा है पा धातु के लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन में कौन सा रूप है? ऑप्शन ए पिबतु, बी पिबसी या फिर सी पिब या फिर डी पिवह। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर पिब। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं चालीस नंबर यहाँ पर पूछा है द्रक्ष्य द्रक्ष्यति किस लकार का रूप है? ऑप्शन ए लट, बी लोट, सी लंग या फिर डी लिट। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा लिट लकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं इकतालीस नंबर पूछा गया आपसे ई जोड़ ए के योग से कौन सा वर्ण बनेगा? ऑप्शन ए अ, बी ए, सी ए या फिर डी औ। बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं बयालीस नंबर पूछा है आपसे अ जोड़ उ के योग से कौन सा वर्ण बनेगा? ऑप्शन ए आ, बी ओ, सी ए या फिर डी औ। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे करना है ऑप्शन बी बिल्कुल सही है ओ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं तैंतालीस नंबर यहाँ पर पूछा गया आपसे भवत किस धातु का रूप है? ऑप्शन ए भू, बी भव, सी भाव या फिर डी भवत। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर भू। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं चौवालीस नंबर पूछा गया आपसे परांग मुख में कौन सा उपसर्ग लगेगा? ऑप्शन ए परा, बी प्र, सी अप या फिर डी आ।
बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर परा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं पैंतालीस नंबर। पूछा आपसे है किशोरी पद में प्रयुक्त स्त्री प्रत्यय है। ऑप्शन ए टाप, बी डिप, सी डिस या फिर डी चाप। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर डिस। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं छियालीस नंबर। पूछा गया आपसे अज में कौन सा स्त्रीलिंग रूप बनेगा? ऑप्शन ए अजा, बी अजी, सी अजनी या फिर डी अजयी। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है यहाँ पर अजा। अज का स्त्रीलिंग अजा होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं यहाँ पर सैंतालीस नंबर। पूछा है समास में कितने भेद होते हैं? समास के कितने भेद होते हैं? सही आंसर करना है ऑप्शन ए एक, बी दो, सी तीन या फिर डी चार। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी यहाँ पर चार। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है अड़तालीस। पूछा है तत्पुरुष समास में कितने भेद होते हैं? ऑप्शन ए एक, बी दो, सी तीन या फिर डी चार। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं उनचास नंबर। पूछा गया कर्मवाच्य कर्ता में कौन सी विभक्ति होती है? ऑप्शन ए प्रथमा, बी द्वितीया, सी तृतीया या फिर डी चतुर्थी। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए प्रथमा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है पचास और पूछा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, साथ यानी कि सह अर्थ वाले में सी तृतीया विभक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर है इक्यावन। पठनम में कौन सा प्रत्यय है? ऑप्शन ए अच, बी अक्त, सी श्रित या फिर डी ल्यूट। बिल्कुल सही ऑप्शन यहाँ पर डी ल्यूट। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर बावन नंबर। पूछा आपसे हत्वा में कौन सा प्रत्यय है? ऑप्शन ए तब्य, बी कत्वा, सी कत या फिर डी सानच। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी कत्वाम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है तिरपन। पूछा है पूजनीयम में कौन सा प्रत्यय है? ऑप्शन ए तब्य, बी तब्यत, सी अक्ता या फिर डी अनियर। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी यहाँ पर अनियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौवन नंबर यहाँ पर, मनुष्य जोड़ तो से कौन सा शब्द बनेगा? ऑप्शन ए मनुष्यता, बी मनुष्यतम, सी मानुष्यतम या फिर डी मनुष्य मनुष्यम। ठीक है, बताइए क्या होगा आंसर? ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, मनुष्यत्वम। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पचपन है, पाठ में कौन सा प्रत्यय है? ऑप्शन ए इक्तिन, बी तल, सी अन या फिर डी ध्य। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा आप लोगों का यहाँ पर डी ध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर छप्पन है, भारत जोड़ ई में योग से कौन सा शब्द बनेगा? ऑप्शन ए भारतम, बी भारतीय, सी भारत या फिर डी भारती। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी भारती। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है संतावन और पूछा गया यहाँ पर आपसे राजन जोड़ डिप में कौन सा शब्द बनेगा? Option A Ragi, B Rani, C Rajni या फिर डी रजनी। बिल्कुल सही ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए रागी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर अंठावन है, मालिनी में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? ऑप्शन ए इम, बी डिस, सी डिन या फिर डी टाप। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर आप लोगों का डिप प्रत्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं यहाँ पर उनसठ नंबर और पूछा है युवती में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? ऑप्शन ए ई, बी ती, सी डिप या फिर डी डिस। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर ती। और नेक्स्ट क्वेश्चन साठ है यहाँ पर, गुण जो डिप के योग से कौन सा शब्द बनेगा? ऑप्शन ए गुनी, बी गुणवान, सी गुनी या फिर डी गुनीन। ये लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, तो बताना है सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा आप लोग का गुनी। और जैसा कि आप जानते हैं कि लास्ट में एक प्रश्न दिया जाता है आप लोगों को, तो प्रश्न रहेगा ये। इससे पहले आप लोग यदि वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो ये रहा क्वेश्चन आप लोग का आज का ये, और इसका जवाब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है, संसार में बच्चों की रक्षा सच्चा रक्षक कौन है? ऑप्शन ए माता, बी पिता, सी भाई या फिर डी बहन। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का आना चाहिए कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर। जिन्होंने भी लाइक नहीं किया लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for all, bye bye, take care.